तो दो दिन में लड़की का इंतिजाम करने के लिए तो बोला है अनू के लिए वो तो कर देगी इतनी होशिया जो है वो लड़की लेकिन इस अंजली का क्या करो तब तक कंचली यहां रहेगी पता नहीं राहुल दूसरी शादी करेगा यह नहीं अगर करेगा भी तो मैं उसका रीजन क्या बताऊं उसे अगर दूसरी शादी के लिए उन दोनों का होने वाला बच्चा पीश में आ गया तो हाँ एक आइडिया आया है सबसे पहले इस दुनिया से उस पच्चे का नामों निशान मिटाना ऊगा अरे वा मुझे तक इडिया भी आ गया है वा मेरे भी दिमाग कर जवाब नहीं है क्या हुआ दादी यहां ऐसे क्यों बेटियो आन लग रही हो क्या हुआ बताऊ ना अरे बेटा क्या बताओ वह दूबारा नीका जो है न उसने कुछ मेरे सामान शुरा के भाग गए बेटा क्या बताओ क्या मेरे कीमती सामान था अरे दादी क्या है हम लोग दुबारा नेया खरीद लेंगे अरे बेटा क्या बताओ तुझे वो उसमें मेरी मा की निशानी थी एक चांदी की हाँ फिंगर रिंग थी बेटा वो मेरी मा की निशानी थी बता मैं अब कैसे लापाओंगी मैंने पूरा खर शान मार लिया नहीं मिला है बेटा और पता ने उसका गाओं की दर है मुझे भी नहीं पता पता है मेरी माँ की एकी निशानी थी जब मेरी माँ गुजरी है तब से उसे मैंने दूर ने किया अपने से अरे दादी चिंता मत करो मैं जाओंगा उनके गाओं मुझे पता है उसका गर और जाके वहाँ से ढूनके लाओंगा उसके पास से अरे वा बिटा तुस्से यही उम्मीद थी जैसे वहाँ पहुंच जाए ना बिटा वो अगर मना भी करे ना तो उसे उदर जबरदस्ती उठा के ले आना उसे मैं उगलाओंगी उससे उसी ने चुराया होगा दो तीर बार उस नहीं देखा था बोल रही थी कितनी सुन्दर रिंग है हान तुम चिंदा मत कर दादी मैं उसे कैसे भी ढूनके लाओंगा भगवान अच्छा हुआ अब ये मेरे बीच में भी नहीं आएगा मेरा काम भी बन जाएगा और वो जो कल्मू ही है ना मोनिका उसे आने दो बताऊंगी उसका आज उसकी लापरवाही की वज़े से ही सब पता चला ना इने उससे तुम में नहीं छोड़ूंगी अरे ये क्या ये तो लिफ्ट की उपर जाने क्या वाज आ रही है ओहू लिफ्ट उपर जा रही है मेरे काम को अंजाम देने का समय आ गया है जल्दी से अपने काम को अंजाम देती हूं मैं आपको बड़ी स्मार्ट समस्ती है ना देखती हूं आप क्या करती है तो उत्रेगी न अभी यह महारानी यही से यहां पर यहां डाल देती हूँ थोड़ा सा तेल अब पता चलेगा जब यह तेल में पैर रखके गीरेगी न जब देखती हूँ कैसी उसकी हाला ठीक रहती है दो महीने का तो प्रेगनेंट है अगर मेरा प्लान ठीक से काम कर गया तो जट से उसका बोशन हो जाएगा मेरे मेरी माग का कोई जवाब नहीं है तमाशा देखूंगी अब मैं हाँ उतर रही है लिफ्ट नीचे अब आएगा मज़ा किरती क्या हुआ है तुम्हें कैसे कैसे किर गई तुम अभी तुम्हें ड्रसिंग करना पड़ेगा सर पे से खून भी आ रहा है देखिए सर किरती माम का अच्छे से ध्यान रखा करिए अगर अभी थोड़ी उमर भी हो गई है अनकी अगर ऐसे इने चोट लगती रही तो फैक्चर अक्चर भी हो सकता है अब कैसा फिल कर रही है माम ठीक है लेकिन पेट में थोड़ा से दर्थ हो रहा है एक्दम से मैं अपने सर के बल ऐसे गिरी हूँ ना हाँ ठीक है मैंने दवाई दे दी है ठीक हो जाओगे अब मैं चलती हूँ और राहूल कहा है राहूल नहीं दिख रहा है वो कोई काम से गाउं गया है मौनिका को लेने हाँ हाँ सर अकर मेंट्स ना हो तो घर में बड़ी दिक्कत हो जाती है देखे न अंटी की सारी में कितना तेल तेल लगा हुआ है लग रहा है कि अंटी तेल की वज़े से पिसल के गिर गई है दियान दीजिएगा सर मैं चलती हूँ मैं कल आउंगी तुम उटके क्यों बैठ रही हो लेटे रहो देखे ना मेरी सारी पे कितना सारा तेल लगा हुआ है इसका मतलब समझ रहे हो तुम समझ गया हूँ इसका मतलब तेल से विसल के गिरे हो तुम अरे आप समझ नहीं रहे हो रोज यह टाइम पर अंजली उतर दिया खाना खाने के लिए और रात में मुझे बहुत उसकी चिंता हो रही थी पता नहीं मेरा दिल घबरा रहा था तो मैं उसके पास जाके सो गई इसका मतलब समझ नहीं रहे हो मैंने कहा न अमा जी के मन में कुछ ना कुछ प्लान चल रहा है हाँ आप समझा इसका मतलब अमा नहीं तेल डाला है यह हाँ जी आप क्यों नहीं समझ रहे हो अगर मेरी जगा अंजली होती तो आज उसके साथ क्या होता तुम ही सोच लो हाँ हाँ तुम ठीक कह रही हो पता नहीं अंजली को यहां से भेजना पड़ेगा पर वो जाएगी नहीं किसना किसी तरह मुझे से यहां से भेजना ही पड़ेगा अमा जी आपने मेरा हार देखा है क्या नौलक का हार मेरी मा का नहीं दिख रहा है अमा जी तो क्या समझ के रखिए दोने समझ के रखा है दुमने जोर समझाए क्या मुझे मैं जाके अंजली के कमरे में चेक करके आती हूँ यह आज सूरज कहां से निकल गया है अपनी बहु के पर ही शक हो रहा है इसे ऐसे कैसे हो गया जो भी हुआ अच्छा ही हुआ क्या हुआ है आज इतनी सुबह सुबह आप मेरे कमरे में और आपको तो कल चोट लगी थी न आप मुझे आवास दे दे थी तो मैं ही आजाते न ममी जी क्या कामें बताई है कुछ नहीं है मेरा नौलक कहार गुम हो गया है मेरी मा की निशानी मैं तेरे अलमारी में चिप करने आई हूँ अलमीरा में चेक करने आई हूँ समझी न तो यह क्या हो गया है अमा जी नहीं कुछ कहा है क्या ममी जी को लेके परिखे आज मरसा तेसे बरताब कर रहे है अपने सारे केने तो लॉकर में रहते है न फिर भी मुझे चेक करना है ये क्या है ये क्या है अंजली मुझे तुमबर इतना भरोशा था बदाओ ये क्या है बात का विश्वास कीजिए पता नहीं है यहां पर कैसे आया है ममी जी सच में मैं नहीं जानती हूं ममी जी आपको मेरे पर इत्ता दो विश्वास है न ममी जी यह मैंने नहीं किया शायद यह अम्मा जी नहीं किया होगा रहने दे अंजली, अम्मा जी या उपर क्यों आएगी, मैं नीचे जा रहे हूँ और नीचे आओ तुम, अम्मा जी करेंगी अब तुम्हारा फैसला अरे ममी जी, ऐसे मत कीजिए, कितना भरोसा किया था अब आप इस घर की बड़ी हो, आप इस चीज का न्याए कीजिए, कि अंजली के साथ क्या किया जाए, पुलिस को बुलाओ क्यों अरे मुझे तो पहले से पता था, ये लड़की ठीक नहीं है, पता है, मुझे तो पहले से लड़की पसंद नहीं है मेरा काम तो अपने याप ही हो गया है, अब मैं क्या फैसला करो इसके साथ, पुलिस उसलिस में बुलाओंगी तो फिर बहुत ज़्या तैकीखात हो जाएगी, इसके चक्र में मैं नहीं पढ़ जाओ अरे अमा बताओ ना, क्या फैसला सुनाना चाहती हो मैं तो एक ही फैसला सुनाना चाहते हूँ, कि इस घर से धक के मार के निकाल दो इस लड़की को यह क्या कर रही है ममी जी, ऐसे मत कीजिए, पापा जी आप समझाईए ना ममी जी को सुरी बेटा, मुझे इतना बरुजा था तुम पर, कि तुम कितनी अच्छी हो, यह पता नहीं कि तुम चोर हो क्यों है समझाईए जी, क्यों चिला रहा है मेरे अंचली पर, बताएए ना क्या किया है अंचली ने ऐसा ममा, मा तुम का बाई? ममा, मैंने यह नहीं चुराया है, सब लोग मुझे चोर कह रहे हैं ममा यह क्या है किर्थी जी, क्यों ऐसा कह रही है उचोर? देख लो समझाईए जी, तुमारी लड़की चोर है, और उसके अलमारी से ही निकला है यह नौलख का हार समझ गई न? और अपनी बेटी को लो, यहां से 9-11 हो जाओ, यह तो पुलिस आ जाएगी तो खामखाल लेने के देने पड़ जाएंगे नहीं ममी, आने तो पुलिस को, नहीं चलता हैं हम यहां से, रुकेंगे हम यहां पे, हम गलत नहीं है नहीं लिए रहना चाहती हो तुम यहां पे, तुमने मुझे भले ही कुछ न बताया हो अनिका से मुझे सब पता चल गया है, कि राहूल के बीच में तुमारे बीच में क्या चल रहा है कोई जरूत नहीं है रहने की, तेरी माँ जिन्दा है अभी, चल यहां से नहीं ममी, मुझे लग रहा है कि हमारे ममीची किसी तबाव में आके ऐसा कहर रही होगी क्या, तुझे और तबाव लग रहा है, इतनी इंसल्ट हो रही है तेरी, चल चल ताई यहां से मैं कैसे यह बूल गई, कि इसकी माँ भी तो चोड थी, मेरे गहने चुराए थी इसकी माँ ने क्या, चोरों का खान दाने के यह, हाँ हाँ, अमाजी, इसकी माँ ने चुराया था, अब यह ऐसे कैसे जाएगी, बड़ा हाथ मार की जाएगी ना, ऐसे कैसे निकलेगी यहां से सुन लिया है, कि और कुछ सुनना बाकी है, चल यहां से कोई नहीं है तेरा यहां पे, हाँ मा, सच कह रही हो तुम, चलो, चलते हैं यहां से मेरा रास्ते का काटा तो ऐसे ही निकल गया है, अब जल से जल राहूल की दूसरी शादी करके, राच करूंगे इस गर में मुझे भगवान कभी नहीं माफ करेगा, मैंने इतना बुरा किया है, अंचली के साथ देखो न, उसने मजए, इतने साल हम दूर थे, तुम्हें वापस मुझे लुटा दिया, लेकिन मैंने क्या किया उसके साथ मैं भी क्या करती, वैसे ही इस घर से जाने वाली तो नहीं थी, मुझे और तुम्हें छोड़के नहीं जाती वो, राचूल उसे कितना भी बुरा बला कहलो, लेकिन उसके साथ ऐसा करना ही ठीक था, मैं भी सम्धन जी को फोन करके सब बता दिया है मैंने पहले ही, उसे कुछ भी पताने से मना किया है, और अच्छे से उसका धियान रखने का बोला है, हाँ किर्दी तो तुम इतनी चिंता क्यों कर रही हो, जैसे सब कुछ ठीक हो जाता है, हम फिर बुला लेंगे अंजली को ऐसे लगता है तुमें कि सब कुछ ठीक होगा, अम्मा जी दूसरी शादी करवाने वाली है रहुल की बुरा कितना भी बुरा हो जाए, भले के आगे वो नन्ना ही होता है, हमेशा जीत सचाएकी होती है, तुम चिंता मत करो, तुमने सब बता दिया ना सम्धन जी को हाँ मैंने अंजली की मुम्मे को सब कुछ बता दिया है, तब ही तो वो ना इस टाइम पे करक्ट आ गई थी उसे लेने के लिए, सोचे ना अगर मेरी जगा वो गिरती तो उसे भी और उसके बच्चे को भी नुकसान हो जाता ना हाँ, तुमने जो भी किया, अंजली के भले के लिए किया, तुम चिंता मत करो पता नहीं भगवान सब कुछ कब ठीक होगा